किसी जंगल में बंटी कबूतर अपनी पतने टूनी चरिया के साथ रहता था उसकी दो बेटियां में थी बड़ी बेटी का नाम टून्टूने था और चोटी बेटी का नाम सोरहरी था बंटी कपूदर और उसके पत्नी बास के टोक्रियां बना कर जंगल से बजार में बेचा करते थे एक दिन जब दोनों टोक्रियां बेच रहे थे तो तभी अकाश में बादल गिराती है फिर तभी जोर जोर से पारिश आनी लग जाती है अजी सुनते हो जी बहुत एफ बारिश आ रही है हमें घर चलना होगा घर में हमारी दोनों बेटियां हैं आपको था पता ही है न वो बारिश के खर के राज से कितना जरती है वो दोनों बेच से डर जाएंगी फिर दोनों पती पतनी बची हुई टोकरियों को सुमेह देती हैं और फिर दोनों घर जानी लगते हैं अचानक टेज अवाज के साथ उन दोनों पर बिजले गिर जाती हैं और दोनों पती पतनी की मौत हो जाती है इदर दोनों बच्चिया घर के अंदर डरी सह में हुई अपने माता पिता का इंदिजा करें हमारे माता पिता हुमें ऐसे बे सहारे नहीं छोड़ कर जा सकते काकी ये मुझे दिलकुल बेर सच नहीं लग रहा दीदी चलों में चलते हैं ममी भापा को ढूणने सुनरी हम इतनी तेज़ बारिश में कहीं नहीं जा सकते काकी दे सही कहा होगा क्योंकि सुनरी आंटी कभी बे जूद नहीं बोलती है दोनों मेंने पूरी नाथ रोती रहती हैं अगले दिन उनके घर नलक तोता आते है अरे ओ बंटी के बच्चे जल्दी से मेरा किराया दे मरना अभी के अभी घर खाली कर दे हमारे ममी पापा मर गए कल रात ही उन पर बिजली किर गई हम अभी के अभी कैसी किराया लाकर दे सकते हैं जे सब किराया ना देने का बहाना है, कहीं छुपकेया होगा गेंटा सा, किसी ने शूटी खबल फिला दी होगी, अब मैं तुम्हें इस गर में नहीं रहने दे सकता, निकला मेरे घर से लेकिन तोतर आप नहीं मानता, और दोनों बेहनों को घर से बाहर निकाल देता है बेटी, हम सहा जाएंगी, बोलो ना बेटी, बारिश पे पहुत तेज हो रही है तुन्टो ने अपने शोटी बेहन को लेकर बारिश में इदर उदर भटने लगती है, तभी उसे जंगल में बास के बड़े-बड़े पेर दिखाई देती है सुनेरी, मेरी बेहन तो यहां बैट, मैं थोड़े पास इकठा कर लेती हूँ, उसके बाद उससे घर बना लूँगी, और यहां तो बहुत सारे फल के फिर भी है, और यहां हमें भोजन की कमी भी नहीं होगी फिर उसके बाद टुन-टुनी उन बास से अपना घर बनाती है, और पेडों से थोड़े फल तोड़ कर अपने घर में रख लेती है, बारिश करी हफ्तों तक चलती रहती है, एक दिन अंदेरी रात को वैब बास उन दोनों के घर पर आता है एक सुल्साम जगल में ये गोसला किसीने बनाया, चलो अच्छा है, आज तो नलम नलम गोस खाने को मिलेगा दीदी, ये दुश्च बास तो हमें खास आएगा, खुश करो बेहन, हमें तो बस उपर वाला है बचा सकता है, तो बस दुआ गर बास बहुत कोशिश करता है, उस बास के बने हुए घर की, लेकिन वो तूटता नहीं है, फिर वो ठक खार कर महा से, वो दुखी मन से चला जाता है, फिर वो दोनों बेहने, उपर वाले का शुकर अदा करती है कश्मीर के जंगल में टूटतो ने चिड़िया अपने पथे कालुकवे के साथ रहती थी, जंगल में बहुत दित बारिश ओ रही थी, बारिश लगतर जलती ही जा रही थी, लोगों के खेतों में पाल्ही खड़ा हो जाता है एक दिन टुंटो ने चड़िया अपने पधी कालू को इसे कहती है अजी मैं कह रही हूँ कि जब बारिश खतम हो जाएगी तो हम आइस क्रीम की खेती करेंगी क्योंकि कई दिनों बाद तो बारिश हुई है जो पैसे मिलेंगी हम उससे पक्का घर बना लेंगी आपकी के खर्चे निकालेंगी तुम सही कह रही हो टुंटो ने हम आइस क्रीम की खेती करेंगी वेकिन हम आइस क्रीम की जादूरी बेश काहँ जलाएंगी अब चिंदामत के जीए मैं की इमानदार जादूगर को जानती हूँ मेरी सहेली टुनी चेड़ी ने उप इसली बार उससे कुछ बेश दिये थे और उसके बहुत अच्छी फसल होगी थी हम भी उन इससे बेश ले लेंगे और बीच की बराबर उन्हें आइस्पीम दे देंगे फिर दोनों पती पतनी टुन्टूनी और कालो का हुआ उसके गुफ़ा में जाते हैं त्यों रे टुन्टूनी आज जादूगर के जाज कैसे आ गई जरूर कोई ना कोई काम होगा इसलिए मेरे पास आई है वरना दू मेरे पास कहां आती है अब बताओ मुझसे क्या काम है क्या बताओ भले जादूगर आप देखी रहे हैं बारिश बहुत तेजी से हुई थी आप हम सोच रहे हैं कि आप आईस्क्रीम की खेती करें लेकिन उसके लिए हमारे पास आईस्क्रीम के बीच ही नहीं है अगर आप हमें बीच दे दीजे तो आपकी हमारे पर बहुत क्रिपा होगी लेकिन तुम उसी वक्त बीच के बराबर मुझे आईस्क्रीम बापिस कर देना खीके जादूगर आप चिंता मत कीजिए जादूगर तुम्टो ने चिडिया को जादू के बीच दे देती है फिर कालो कवा और तुम्टो ने चिडिया बीच लेकर घर लोट आती है फिर अगले दिन तुम्टो ने चिडिया और उसके बैटी पिंके चिडिया उन बीचों को उबो देती है ऐसे ही कई दिन निकल जाते हैं फिर तुम तो ने चिडिया कालू कवे को खेट में भेशती हैं अजिर जाएए बीजू कवे को कितने दिन हो गए ज़रा देखके तो आएए कहीं भीश सूख को दो नहीं गए अगर सूख गई होगी तो मुझे बता दो फिर कालू को वह देखता है कि सच मुझ में वह बीज सूख गए थे अरे ये क्या ये तो सारे बीज सूख रहे हैं ऐसे तो मेरी सारे खेट कराब हो जाएगा मुझे अभी के अभी इसके सुचाई करनी होगी अपनेखेत के सचाई कर लुगा है। मुझा भुठके करने हैं मेरे पस ना टाइम ही है। फिर कुशे दिनों में कालो कॉए के खिएत में आईस क्रीम की बूटियां लहराने लगती है। जब ये बत स्मोखिया के पास पहुंचती है तो वो उड़क बढ़ता है और उनकी आइस्क्रीम के खेती केसी तरह वर्बाद करने की जोज्रा बनाने लगता है उदर कालू को और टूंटोनी चड़िया भी अपने केत को और उनके फुलों को काटडी की तियारी करते हैं कालू जे हमारी फसल पक जोगी है इसमें लग फल भी लग गया है आप हम इसे बजार में भी एज़ देते हैं कार कर फिर वो अपनी आइस्क्रीम को इकट्ठा करते हैं और अपने घर लेकर आते हैं अरे वाह हमारी आइस्क्रीम के फसल तो काट ली हमने अब कर इसे बेचेंगे पहले जादू करके पास जाकर उसे बीच कर इसाब बराबर करके फिर अच्छे से अपनी फल को बेचेंगे चलो आप जाकर मुहाद धोलीजी मैं आपके लिए खाना परोस्ती हूं जोनों पती-पतनी भोजन करके सो जाती हैं अचानक मुखिया उनकी फसल को चुराने के लिए उनके घर भुच जाता है अचानक से खट-खट की आवाद सुनकर टूंटोने चुरिया के नीद खुल जाती है और ऑचू-चू कर शोर मचाने लगती है टूंटोने चुरिया की बाद सुनकर सभी बत पंक्षी इकठा हो जाती है फिर सभी उसे पीड़ने लगते हैं वो भी जारा आपने किसी तरह जान बचा कर भाग लेता है और अगले दिन टुन्टो ने शड़िया कालू के साथ बजा जाती है आइसक्रीम ले लो आइसक्रीम रंग भी रंगी आइसक् ले लो टुन्टो ने माँसी एक लाला आइसक्रीम मुझे भी देना फिर दोनों पती पत्नी ऐसे आइसक्रीम को बेच कर पैसा कमाने लगते हैं और सभी खुशी-खुशी रहने लगते हैं सुन्दरवर में टुन्टो ने चड़िया अपनी बेटी लूसी कबूदरे के लूसी कबूदरे के वाद सुनकर तुन्टो ने चड़िया अहां आती है अरे वा यह टॉफी तो बहुत ही सुन्दर है आप जानती हो ना कि मैंने स्कूल में टॉप किया है आज तेरे पिताजी होते तो यह टॉफी देखकर बहुत ही खुश होते चल जा अब मुझे यह ट लकड़ी के बने हुए घॉंसलों को बेचने जाने लगती है तो तब उसे लोसी कुपत्री बोलती है मम्मी अब मेरी अगली पढ़ाई के लिए मुझे नदी के पार हाइवे स्कूल में अडमीशन करवाना पड़ेगा तुम मेरे साथ चलकर मेरे अडमीशन करवा देना लेकि कर टूंटूनी चुडिया घॉंसली बेचने चली जाती है लो एक घॉंसला यह बहुत हवादार और मजबूत है पूरी गर्मिया निकल जाएंगी तुम तो दां में बहुत ले रही हो मैं 30 रूपे दूँगी अगर देना है तो दो नहीं तो मैं जा रही हूं ये लो हरीका की बॉनी का समय है ग्राहक को लोटीनों दोंगी तुम तीस रूपे ही दे दो ऐसा के कर तुन्टुने चड़ी अपने घर चली जाती है शाम को अगले दिन तुन्टुने चड़ी लूसी कपूतरी की इड्मिशन नदी पार के हाइवे स्कूल में करवा देती है फिर अगने द पजार में से जाकर मुझे शत्री लादो फिर मैं विस्कूल चली जाओंगी लेकिन लूसी बेटा तो में तो पता हिए शत्री बहुत ही मेंगी मिलेगी और मेरे पास इतने पैसे कहा है कि मैं तुझे खरीद दू फिर टुन्टुने चड़ी चिंता पर पढ़ जाती है जब लूसी कबूतरी सुबा उठकर वो शत्री देखती है तो खुश हो जाती है अरे बेटा ये शत्री मैंने तुमारे लिए बनाई है अब ये शत्री लेकर तुम स्कूल जाओगी तुन्टुने चड़ी लकडी के गौंसले के इलावा लकडी शत्रियां में बनाने लगत कर बेचने लगती है फिर वो बहुत सारे पेसे कमा कर अपने बेटी लोसी कबूतरी के साथ रहने लगती है